जय हिंद। आज मैं आपको अपने वीडियो में बताने जा रहा हूँ दशमलव का जोड़, वो भी बहुत आसान तरीका के साथ, अच्छे से आपको बिना स्किप किए हुए देखना है। एक बार देखेंगे तो अवश्य आपको समझ में आ जाएगा। देखिए ये तीस दशमलव पाँच है और इसके बाद जीरो दशमलव जीरो पाँच आठ और इसके बाद तीन सौ अंठावन दशमलव आठ छः है। ये तीनों को जोड़ना है, यानी कि देखिए आप दशमलव तो देख ही रहे होंगे, होंगे एक में एक अंक पर है, दूसरे में तीन अंक पर और तीसरे में दो अंक पर दशमलव रखा हुआ है, ठीक है। अब देखिए इसको हम जोड़ेंगे, यानी कि कैसे जोड़ेंगे अब मैं आपको विस्तार से समझाने जा रहा हूँ। देखिए इसको पहले लिख लेंगे हम, यानी कि ये तीस दशमलव पाँच है तो तीस दशमलव पाँच लिखेंगे और फिर देखिए ये जीरो दशमलव जीरो पाँच आठ है, यानी कि देखिए इसको कैसे लिखेंगे, यानी कि ये दशमलव का है ना मार्क, ये सीधे में लिखेंगे तब जाके हमारा जोड़ जो है वो सही आएगा। और देखिए तीसरा है तीन सौ अंठावन दशमलव आठ छः, यानी कि तीन सौ अंठावन दशमलव आठ छः, यानी कि ये दशमलव सीध में लिखेंगे, बिल्कुल सीध में रहेगा तो हमारा आंसर सही आएगा। और इधर का अंक आगे पीछे हो सकता है, उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है हमारे कैलकुलेशन में, सिर्फ और सिर्फ दशमलव को देखना है। यानी कि देखिए आठ है तो आठ लिख देंगे और ये छः पाँच ग्यारह है, यानी कि छः पाँच ग्यारह के एक हो जाएगा और ये पाँच और आठ तेरह और एक हाँ हासिल लगा है तो ये चौदह के चार हो जाएगा। अब देखिए दशमलव का मार्क रख देंगे, ठीक है, बिल्कुल सीध में। अब इसके बाद जोड़ेंगे आठ और एक हासिल लगा है तो ये नौ हो जाएगा, ठीक है। अब नौ लिख देंगे यहाँ पे और इसके बाद ये पाँच तीन आठ हो जाएगा, ठीक है, पाँच तीन आठ, आठ लिख देंगे। आपको तो समझ में आ ही रहा होगा, अगर समझ में आ रहा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। अब ये तीन हो जाएगा, यही हमारा सही आंसर हो गया, यानी कि दशमलव का जोड़ आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना दोस्तों। जय हिंद।